Hi guys, I am Apoorva, welcome back to my YouTube channel MP successors. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश के MPPEB के द्वारा निकाली गई वैकेंसी में से जो GROUP-2 SUBGROUP-1 की वैकेंसी है उसके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिलेबस, कौन कौन से लोग इसके लिए एलिजिबल हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्वालिफिकेशन वगैरह क्या है, एज लिमिट क्या है, और सारा कुछ डिटेल हम यहाँ पर देखेंगे। और इसके जो प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर हैं वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगी, ठीक है। और परीक्षा का पूरा सिलेबस, एग्जाम सेंटर वगैरह क्या कैसे रहते हैं और कैसे इसकी प्रिपरेशन करनी है वो मैं आपको सब यहाँ पर बता दूंगी। तो बात करते हैं GROUP-2 SUBGROUP-1 के बारे में। तो GROUP-2 SUBGROUP-1 के बारे में अगर हम बात करें तो इसके अंतर्गत सहायक गुणवत्ता निरीक्षक, ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसके अंतर्गत सहायक गुणवत्ता निरीक्षण, प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी व अन्य समकक्ष रिक्त पदों की पूर्ति करी जाती है। और ये लास्ट टाइम निकली थी 2018 में, अब ये वैकेंसी आपकी 2021-22 में आने वाली है, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं इसके बारे में, तो क्या कैसा रहता है। तो देखिए प्रीवियस जब लास्ट टाइम जब फॉर्म फिल हुआ था तो आपको इसमें 15 दिन या एक महीने के अंतर्गत आपका फॉर्म फिल होता है। 500 रुपये आपका चार्ज रहता है जनरल के लिए, S C S T O B C के लिए 250 रहता है, ठीक है। और यहाँ पर बात कर लें अगर परीक्षा की, तो आपकी परीक्षा का जो टाइमिंग रहता है वो 3 घंटे का टाइम रहता है, ठीक है। 3 घंटे का टाइम आपको मिलेगा, इसमें फॉर्म फिल कर लेना आप लोग अगर एलिजिबल हैं। और 3 घंटे का पेपर होता है, इसमें पेपर जो है दो, दो ग्रुप में डिवाइड होता है, ठीक है, का और खा ग्रुप में। बात कर लेते हैं यहाँ पर कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसके लिए क्या है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे और एज लिमिट वगैरह भी आपको बता दी जाएगी। ये बात करें अगर तो तृतीय श्रेणी की ये वैकेंसी है, समूह 2 उपसमूह 1, यानी कि GROUP-2 SUBGROUP-1 की वैकेंसी, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसका जो सिलेबस है वो क्या रहता है। बात करें अगर हम सिलेबस की तो 3 घंटे के पेपर में आपको 2 पार्ट रहेंगे, इसमें आ और बा है, ठीक है। 200 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, एग्जाम पेपर एक ही रहेगा, एक पेपर आपको रहेगा और ये ऑनलाइन रहेगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड रहेगा आपका। तो 200 क्वेश्चन आपके आएंगे, निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं रहती है, तो आपको पूरे 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। बात कर लेते हैं अब आगे हम यहाँ पर, तो 100 मार्क्स का आपका नॉन टेक आता है इसमें और 100 मार्क्स का टेक्निकल। तो 100 मार्क्स में जो आपका नॉन टेक का पोर्शन रहेगा उसमें आपकी 6 या 7 सब्जेक्ट रहते हैं, जिसमें इस, इसमें आपके 7 सब्जेक्ट है: सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित, सामान्य तार्किक योग्यता, सामान्य विज्ञान और सामान्य कंप्यूटर ज्ञान। यानी आपका जीके रहेगा, general Hindi, general English, general math, general reasoning, general science और जनरल कंप्यूटर। इस टाइप से आपके 7 सब्जेक्ट रहेंगे आपके नॉन टेक के इसमें, और एक सब्जेक्ट आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड। अगर आपने जो है ये एग्रीकल्चर बेस्ड अगर पेपर जैसे आपका हो रहा है इसमें, तो आपका इसमें एग्रीकल्चर के हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और ये क्वेश्चन बेस्ड रहते हैं जो आपने डिग्री डिप्लोमा वगैरह आपने करा है एग्रीकल्चर वगैरह से, उनसे रिलेटेड। और अगर अन्य किसी विभाग में वैकेंसी निकली है तो वो आपका ग्रेजुएशन पे बेस्ड, आप जिस भी स्ट्रीम से आपने ग्रेजुएशन करी है उसी से रिलेटेड आपके हंड्रेड क्वेश्चन ये आते हैं। आगे हम बात करेंगे तो आपको पूरे विस्तार से जो सब डिवीज़न है, बी पार्ट है, उसके सिलेबस के बारे में मैं बता दूंगी। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये जो है अभ्यर्थियों ने टेन प्लस टू के साथ साथ ही संबंधित विषय में स्नातक उत्तीर्ण की हो, ठीक है, या उच्च आहारता। तो यहाँ पर बताया गया है कि आपको ट्वेल्थ पास के साथ स्नातक मतलब ग्रेजुएट होना चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएट भी आप हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। ठीक है, मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है। और आगे हम यहाँ पर बात करें तो न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष हो, होनी चाहिए। और S C, S T, O B C और महिला अभ्यर्थियों के लिए पाँच वर्ष की छूट है, यानी वो लोग पैंतालीस वर्ष तक अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और ये जो गणना है ये एक जनवरी से करी जाती है, तो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस, ये इक्कीस या दो हज़ार बीस से इसकी गणना करी जाएगी, दो हज़ार इक्कीस से करी जाएगी। ठीक है, अगर जब फॉर्म भरते हैं तब ये लोग डिक्लेयर करते हैं कि आयु की गणना कब से होगी, तो वो आपका अभी मैटर नहीं करेगा। जब फॉर्म आपका नोटिफिकेशन पूरा आ जाएगा, रूल बुक आ जाएगी और वैकेंसियाँ वगैरह डिक्लेयर हो जाएंगी, फॉर्म फिल होने लगेंगे, तब इसमें आपको बता दिया जाएगा कि दो हज़ार इक्कीस से इंक्लूड कर रहे हैं या कब से। ठीक है, तो बात कर लेते हैं हम यहाँ पर आगे। ठीक है, और फॉर्म वगैरह आपके जो फिल होंगे वो एमपी ऑनलाइन से आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं या डायरेक्ट MPPEB की साइट से जाकर ही घर बैठकर फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो फॉर्म वगैरह की जो डेट है आपकी, ये आपके एग्ज़ाम अगर फरवरी मार्च में होंगे तो आपके जो फॉर्म फिल होंगे वो आपके नवंबर लास्ट या दिसंबर में आपके ये फॉर्म फिल होंगे। ठीक है, बात कर लेते हैं वैकेंसी वगैरह कैसी कहाँ निकलती हैं। तो बात करें अगर तो विभागवार रिक्त जो वैकेंसी है आपकी, देखिए Madhya Pradesh warehousing and logistic corporation Bhopal सहायक गुणवत्ता निरीक्षक की ये निकलती है। ठीक है, और इसमें जो दूसरी है वो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर में, क्योंकि ये कृषि से रिलेटेड है। ठीक है, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? मेन जबलपुर में। तो यहाँ पर क्षेत्र विस्तार अधि
परीक्षा ऐप आप लोगों के लिए लेकर आया है बेस्ट टेस्ट सीरीज। जल्दी से जाइए और परीक्षा ऐप को डाउनलोड कीजिए। परीक्षा ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश के सभी एग्जाम जैसे M P P S C, M P police, M P constable, M P S I वगैरह, और इसके साथ ही अभी मध्य प्रदेश का जो न्यू कैलेंडर आया है दो हज़ार इक्कीस बाईस का, इनमें जितने भी एग्जाम आपके कंडक्ट होने हैं जैसे I T I T O group one sub group one, group one sub group three, group two sub group one, group two sub group two, group two sub group three वगैरह, और भी अन्य जो एग्जाम की वैकेंसी निकलने वाली है I T I T O वगैरह की, सभी की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। साथ ही यूपी पुलिस, यूपीएसआई वगैरह और यूपी ट्रिपल एस सी पैट वगैरह की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। तो जल्दी से जाकर ऑफर का लाभ उठाएं, सभी पर फिफ्टी परसेंट ऑफ है अभी। तो कूपन कोड यूज़ करें M S U double C E double S five zero, यानी एम सक्सेस फिफ्टी, तो आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट सभी टेस्ट सीरीज़ पर अवेलेबल रहेगा। और साथ ही मॉक टेस्ट वगैरह भी हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, तो उनको भी आप लगाएं। Thank you.
का की वैकेंसी है, फील्ड ऑफिसर और कनिष्ठ रेशम निरीक्षक, और इसी के साथ ही ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी, विकास अधिकारी की भी वैकेंसी इसी में इंक्लूड होती हैं। तो इस वर्ष आपकी जो ग्रामीण उद्यान विकास अधिकारी है उनकी वैकेंसी भी आएंगी, ठीक है। तो ये यहाँ पर वैकेंसियाँ हैं। टोटल यहाँ ढाई सौ वैकेंसी टू फोर्टी नाइन करीब निकली थी। तो इस बार भी आपकी जो वैकेंसियाँ हैं काफ़ी अच्छी निकलने वाली हैं, इसी के एवरेज में ही आपकी वैकेंसियाँ आ सकती हैं, ठीक है। और इसमें अब बात कर लेते हैं कि कौन से विभाग में क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है। तो आपकी सहायक गुणवत्ता निरीक्षक की जो वैकेंसी है इसमें आपको न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ बीएससी कृषि एवं यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एक वर्षीय कंप्यूटर डिप्लोमा आपका मांगा गया है, ठीक है। और यहाँ पर दूसरा लिखा हुआ है पोस्ट कोड टू के लिए, अब ये नीचे वाले के लिए तो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर रिक्त पदों की जानकारी है। तो ये है प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी के लिए। तो आपकी ये क्वालिफिकेशन यहाँ पर देखिए बताई गई है कि मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीएससी कृषि, बीटेक कृषि अभियांत्रिकी, बीएससी वानिकी, बीएससी उद्यानिकी की उपाधि अगर आपने करी है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग अगर ये वैकेंसी निकलती है तो फिर आपकी ये इसमें क्वालिफिकेशन रहेगी। और ग्रेड पे वगैरह भी आप देख सकते हैं यहाँ पर बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे प्लस चौबीस सौ, ठीक है, आपका ये ग्रेड पे रहेगा। बात कर लेते हैं अब यहाँ पर कि ये जो फील्ड ऑफिसर की वैकेंसी है इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है। बात करें फील्ड ऑफिसर के लिए तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जीव विज्ञान, कृषि विज्ञान में स्नातक उपाधि एवं वैकल्पिक अर्हता के रूप में कंप्यूटर संचालक का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है कनिष्ठ रेशम निरीक्षक की, तो इसमें भी आपका यही है कि आपने मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जीव विज्ञान या फिर आपने कृषि विज्ञान में स्नातक उपाधि करी हो, ठीक है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। बात कर लेते हैं आगे के प्रक्षेत्र विस्तार अधिकारी की, तो इसके लिए तो पहले भी मैं बता चुकी हूँ कि बीटेक वगैरह, बीटेक, बीएससी आपने या तो कृषि से करी हो या कृषि अभियांत्रिकी से करी हो या बीएस बीएससी वानिकी से या बीएससी उद्यानिकी से करी है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो ये इसमें एलिजिबिलिटी है। और ये जो आपके सहायक गुणवत्ता निरीक्षक की, इसके लिए भी बीएससी कृषि से, तो किसी में आपकी कृषि से बीएससी है, कृषि में जो अदर पोस्ट हैं उसमें वानिकी और उद्यानिकी से भी आपकी मांगी गई है और जीव विज्ञान से भी। तो ये चार वैकेंसियाँ, मतलब चार अलग अलग ये आपके फील्ड मांगे गए हैं ग्रेजुएशन में, तो अगर आपने इनसे करी है तो आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। ग्रेजुएशन करी है आपने कृषि से या वानिकी से, उद्यानिकी से या फिर आपने जीव विज्ञान से, तो जीव विज्ञान वगैरह से, तो आप लोग ये इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं। बाकी अदर लोगों के लिए नहीं है, ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है उन लोगों के लिए जिन्होंने उसमें डिग्री वगैरह बीएससी अपनी कंप्लीट करी है, ठीक है। एज लिमिट वगैरह तो अठारह से बता दी है मैंने कि कितनी एज है आपकी, फोर्टी है और female candidates S C S T O B C के लिए फोर्टी फाइव यहाँ पर रहेगी।
ठीक है। और यहाँ पर आप सिलेबस वगैरह की आगे हम डिटेल में बात कर लेंगे कि क्या कैसा इसमें आपका डिटेल सिलेबस रहेगा। और सेंटर वगैरह आपके एमपी में भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, सागर, सतना ये सारे मिल जाते हैं, ठीक है। रीवा वगैरह भी मिल जाएगा आपको। ये देखिए यहाँ पर सेंटर वगैरह भी रहते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि सेंटर वगैरह, और इसमें मॉडिफिकेशन भी हो जाता है। अगर आपने फॉर्म फिल कर लिया, कोई चेंज वगैरह आपको करवाना है तो चेंजिंग वगैरह भी हो जाती है। भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर और उज्जैन, ये पांच सेंटर बनाए गए थे प्रीवियस में, यानी लास्ट टाइम, तो इस बार भी आपके ये सेंटर हो सकते हैं, इनमें चेंज वगैरह भी हो सकता है, ठीक है। और ये देखिए ये जो सिलेबस से संबंधित विषय पदों की अर्हता अनुसार, जैसे आपका ये देखिए जो हंड्रेड मार्क्स के आपके क्वेश्चन आएंगे आपके खंडवा में, अगर आपने कृषि से बीटेक या बीएससी करी है तो आपके लिए कृषि से हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। अगर आपने जीव विज्ञान से करी है तो जीव विज्ञान से, वानिकी से करा है आपने अपना ग्रेजुएशन तो वानिकी से हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। उद्यानिकी से करा है तो उद्यानिकी के हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, और बाकी ये तो सभी के लिए कॉमन रहेगा। तो इस टाइप से आपके पूरे तीन मतलब तीन घंटे में दो सौ क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने हैं, ईजिली आपके हो जाते हैं, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आती है, ठीक है। बाकी सारे तो ये फॉर्म वगैरह और एक्स्ट्रा यहाँ पर दिए रहते हैं। तो पूरी इतनी वीडियो मुझे बतानी थी। और ये जो आपका पार्ट बी रहता है या खंडवा, इसकी प्रिपरेशन आपने अपने जो ग्रेजुएशन वगैरह में सब्जेक्ट पढ़े हैं आप उन्हीं को पूरा पढ़ सकते हैं, उनसे रिलेटेड एमसीक्यू जितने भी टॉपिक हैं सारे उनको कवर कर सकते हैं। और उन्हीं से रिलेटेड अगर कोई एमसीक्यू वगैरह की बुक आती है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वगैरह की, तो आप उनको पढ़कर अपनी प्रिपरेशन ये वाली कर सकते हैं, ठीक है। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.